बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, वर्ल्ड फेमस, दुनिया की सबसे बेस्ट makhana curry की रेसिपी जो मैं शेयर करने वाली हूँ। किसी भी रेस्टोरेंट, ढाबे, होटल, शादी, हलवाई इस सब्ज़ी को नहीं बना सकते इतना टेस्टी जितना मैंने बनाया है। एक बार ना इस सब्ज़ी को आप मेरे तरीके से घर में बनाकर देखिए, हर कोई आपसे रेसिपी पूछेगा। दो बड़े चम्मच घी के डाले हैं। घी के अंदर मखाना जो होता है ना, एक कप मखाना डाल के, फॉक्सी डाल के अच्छे से रोस्ट करेंगे। बिना घी के भी कर सकते हैं, बिना तेल के भी कर सकते हैं, एयर फ्रायर और अवन में भी रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन घी में पकाइए एकदम ब्राउन सुनहरा होने तक, नहीं तो दांतों में मखाना चिपक जाएगा ग्रेवी बनाने के बाद जब खाएंगे तब। ये मखाना ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक पैन में दो बड़े चम्मच घी लेंगे और घी को अच्छे से गर्म करिए, उसमें शाह जीरा डाल दीजिए एक बड़ा चम्मच, नहीं तो ऑर्डिनरी जीरा भी डाल सकते हैं। फाइनली चॉप करे हुए दो प्याज डाल देंगे। अब प्याज को ना बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल कम भुना हुआ रहता है और बहुत अच्छा टेस्ट देगा। आपको सिर्फ एक मिनट प्याज को घी के साथ मिक्स करना है और इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। दो बड़े चम्मच मैंने गार्लिक के लिए हैं, गार्लिक को भी एकदम बारीक चॉप करके लिया है, कद्दूकस करके एक चम्मच अदरक का लिया है। अदरक भी कद्दूकस करिए बारीक वाले कद्दूकस से, और इन सबको मसालों में टॉस कर लिया एक मिनट। और दो बड़े चम्मच ग्रीन चिलीज़ लिया है, लाइट कलर वाली ग्रीन चिली बिल्कुल भी तीखी नहीं होती। आपको जो गैस का फ्लेम है ना मीडियम टू हाई रखना है और कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाना है। दो टमाटर को कद्दूकस करके, एकदम बारीक कद्दूकस करके या फाइनली चॉप करके चॉपर में डाल दिया है। बिल्कुल मेरे तरीके से ही ग्रेवी बनाइए, आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी चीज़ इसमें डिफरेंट नहीं करेंगे अगर टेस्ट बिल्कुल परफेक्ट चाहिए तो। एक कप हंग कर्ड लिया है। हंग कर्ड जो होता है ना, दही का बहुत ही क्रीमी स्टेट होता है जिसमें खट्टा पानी नहीं होता। रात भर सूती कपड़े में दही को बांध के रख लीजिए। आधा कप मैंने लिए हैं काजू, जिसको रात भर मैंने भिगो कर अच्छे से वॉश कर लिया और फिर दोबारा से इसमें पानी डाल दिया जिससे कि हम इसका मिक्सी में पेस्ट बना सकें। पानी जो मैंने इस्तेमाल किया ना, फ्रिज का एकदम ठंडा पानी इस्तेमाल किया है काजू पेस्ट बनाने के लिए, क्योंकि काजू पीसते वक्त मिक्सी का जार गर्म हो जाता है जिससे कि काजू अच्छे से पिसते नहीं हैं और कलर उसका अच्छा नहीं आता है। इसलिए आप इसमें चाहें तो बर्फ़ ऐड कर सकते हैं पीसते वक्त, उससे काजू का पेस्ट बहुत ही अच्छा पिसता है और जार गर्म भी नहीं होता। देखिए काजू का पेस्ट बना के फ्रीज़र में ज़िप लॉक में रख दीजिए और जब भी ग्रेवी बना रहे हैं एक टुकड़ा निकालिए और ग्रेवी में डाल दीजिए। ये देखिए मैंने करीब वन फोर्थ कप काजू कप काजू का जो पेस्ट है वो वन फोर्थ कप इसमें डाल दिया है और जो बचा हुआ पेस्ट है वो मैंने मिक्सी में से निकाल कर फ्रीज़र में रख दिया अपनी रेसिपीज़ में आगे इस्तेमाल करने के लिए। काजू का पेस्ट बहुत ही एसेंशियल होता है, फ्रीज़र में होना ही चाहिए। जब मर्ज़ी सब्ज़ी बना रहे हैं पेस्ट निकाल के ऐड कर सकते हैं। देखिए ग्रेवी को बहुत अच्छे से मैंने पकाना है और मेन बात जो इसके अंदर है वो है मसाले जो हम ऐड करेंगे जिससे फ्लेवर आएगा। जितने भी मसाले होते हैं ना, मोटे मसाले, मैं तवे पे रोस्ट करके उनका पाउडर बना के रख लेती हूँ। एक कप एकदम तेज़ गर्म पानी डालेंगे। ग्रेवी बनाते वक्त हमेशा गर्म पानी का इस्तेमाल करिए। ठंडे पानी से कुकिंग प्रोसेस स्लो होता है, ऑयल अच्छे से रिलीज़ नहीं होता है और ग्रेवी का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आता। ये हमने छोटी इलायची का पाउडर डाल दिया है आधी चम्मच, जिसे छिलके समेत मैंने मिक्सी में पीस के रख रखा है हल्का सा तवे पे रोस्ट करके। और ये जावित्री पाउडर भी मैंने इसमें आधी चम्मच डाल दिया, जो कि तवे पे रोस्ट करके पाउडर बना के। और आधी चम्मच सिनेमन स्टिक दालचीनी का पाउडर, आधी चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर और आधी चम्मच लौंग का पाउडर। सारे लौंग, जावित्री, दालचीनी को अलग अलग तवे पे हल्का सा केवल आधे सेकंड आधे मिनट के लिए रोस्ट करके उनका अलग अलग पाउडर बना के रख लीजिए। एक कप एकदम तेज़ उबलता हुआ गर्म पानी इसमें हम डालेंगे, जिससे कि मसाले ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो सकें और उनका जो फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। चीनी डालेंगे एक चम्मच, बहुत ज़रूरी है, मीठापन नहीं आता लेकिन ग्रेवी एक्सट्रीमली टेस्टी हो जाती है। और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार आधी चम्मच डाल दीजिए। नमक शुरू में कम डाला कीजिए, सब्ज़ी को जब बिल्कुल पक जाए तो टेस्ट करिए और उसके हिसाब से नमक एडजस्ट करिए। हमने ये फ्रोज़न पीस या मटर उबाल के वन फोर्थ कप इसमें डाल दिए हैं। मटर ऑप्शनल है makhana curry में, लेकिन अगर आप डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। काजू और किशमिश वन फोर्थ कप डाल दिए और जो मखाना रोस्ट करे थे वो भी डाल दिए। बिल्कुल अगर मेरे तरीके से घर पे एज it is बनाएंगे तो देखिए ग्रेवी कितनी टेस्टी लगती है। मावा खोया आधा कप। खोया जो होता है ना, वो आप मिल्क को एक लीटर दूध को कढ़ाई में बिल्कुल गाढ़ा होने तक, सूखने तक रिड्यूस कर लीजिए। बिल्कुल रिड्यूस्ड किया हुआ फॉर्म होता है खोया। आप चाहें तो मिल्क पाउडर से बना सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट दूध से बनाएंगे तो सस्ता भी पड़ेगा घर में, और बना के फ्रीज़र में रख लीजिए। और ये वन फोर्थ कप मैंने इसमें क्रीम डाल दी है, अमूल की फ्रेश क्रीम। देसी वाली मलाई जो होती है ना घर की, वो मैं कम ही इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि क्रीम से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है।
देखिए ग्रेवी बहुत ही बढ़िया अच्छी बन के तैयार हो चुकी है। इसमें डालेंगे एकदम बारीक कटी हुई तीन बड़े चम्मच हरी मिर्ची। मैंने आपको बता दिया था हरी मिर्ची बिल्कुल भी तीखी नहीं है, इसलिए मैंने दोबारा से हरी मिर्ची डाल दी है लास्ट में। और गरम मसाला आधी चम्मच। गरम मसाले की रेसिपी ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। कसूरी मेथी दोबारा से वन फोर्थ टीस्पून और साथ में किचन किंग मसाला आधी चम्मच, जिसकी रेसिपी ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। किचन किंग मसाला और गरम मसाला बिल्कुल मेरी वाली रेसिपी फॉलो करके घर में बना के रख लीजिए, उससे सब्जियां बहुत टेस्टी बनती हैं, बिल्कुल ढाबे और रेस्टोरेंट जैसी। जो ग्रेवी है देखिए ऑलमोस्ट बन के तैयार है, लेकिन ऑयल रिलीज़ नहीं हुआ है। इसके लिए ढक के पाँच से छः मिनट जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होता कुक करेंगे। हल्का सा गर्म पानी और डाल देंगे। अगर ऑयल सेपरेट ना हो रहा हो तो थोड़ा सा गर्म पानी डालिए, फिर से ढक के पकाइए। देखिए ऑयल या घी जो भी डाला है जल्दी सेपरेट हो जाएगा। वापस से मैं इसे ढक के पकाऊंगी। ये मैंने आपको एक ट्रिक बताई है ऑयल या घी सब्ज़ी में जल्दी रिलीज़ कैसे होता है। सब्ज़ी बन के बिल्कुल रेडी है, ऑयल आप देख सकते हैं रिलीज़ हो चुका है। गार्निश कर रही हूँ कसूरी मेथी और फ्रेश क्रीम और रोगन से। सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली टेस्टी लगती है तंदूरी रोटी के साथ, लच्छा पराठा के साथ, नान के साथ या फिर राइस के साथ भी ये बहुत अच्छी लगती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करके प्लीज़ मोटिवेट ज़रूर करना और कमेंट से मुझे आपके बहुत मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए चैनल को और नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं जिससे कि आप मेरी रेसिपीज़ देख सकें। जब मैं अपलोड करूँगी तो आपको पता चल जाया करेगा। और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल अगर अच्छा लगा हो तो।